रावी, नी रावी, तेड़े दरद सतीन दे, तुँ सुक दी जामे, साड़े नीर वहीन दे, तुँ माईये साड़ी, तेरे वैन सुनीन दे, तुँ लोड दिरानी, लोकी सारे कैन दे इस वक में जिस मुकाम पे खड़ी हूँ, यहां पर दो दहाई पहले पानी हुआ करता था, लेकिन अब सुरत हाल यह है कि मेरे इर्द के सारा बेरल लैंड है, यह लहौर का दर्याए रावी है, अगर मैं आपको दिखाओं तो आज यहां पे एक तरफ रेसिंग ट्रैक है, ज क्योंके हकोमत के यह कहना है कि दर्याए रावी की यूटलाइजेशन अगर इस तरह नहीं तो टूरिजम के हवाले से इस तरह की जा सकती है, और एक तरफ यहां पे खेत हैं, तर्याए में पानी होना चाहिए है, मैं पस पानी नहीं है, तो और लेकिन यहां पे रावी अब शुआ तरह में एक रणे की तरह की तूर्माल प्रवा एक तरह की तरह की जए मुज़ा है, तो वावी तो पानी है, तो यहां में पानी पानी है, तो पानी है. बार पहले जरिये सानना हो फस्तिर मगरो फसल बीज़े सानना फसल बड़ा अच्छा उन्जासी पानी जित्या तो बग़र जड़ा है नहीं लोकाने टूब चला दे पहने तो अपना फसल लिड़े पहने पहने पानी आता ही नहीं है अगर जून जलाई के दो माह में आता है लोग पानी ना उने की वज़ा से दरिया के अंदर भी काष्ट करने शुरू कर देते हैं और साथ में अपने डेरे बना लेते हैं वो साल में एक मरतब़ दो महीने के लिए जब दो महीने के अंदर सलाब आता है तो उन लोगों का मजीद नुक्सान हो जाता है हम ने देख 1998 में आखरी बार जो सलाब आया कनारों के ब्राबर यह दर अमारे गाउं के तरफ एक फोट दो फुट आया हुआ उसके बाद से तो पानी बिल्कुल नहीं आया अगर कभी आया तो कनारों के अंदर ही है वी पंजी टी साल तो अगे एकते में शाम पानी आंदा सी दूसरा पानी बड़ा डबल उन्दा सी वो दूबाद फिर कदी बहुता हो गया कदी थोड़ा हो गया कुछ साल पहले भारत ने जब डैम बनाया दरिया रावी के उपर तो उसके बाद सूरतहाल यह बनी के दरिया रावी में जो थोड़ा बहुत कहीं कहीं गुजरते हुए पानी नजर आता था तो बिलकुल खत्म हो गया है और अब यह खुशक दरिया है जिसकी यूटलाइजेशन या तो मुकामी लोग कर रहे हैं या फिर हकूमत अपने तौर पे कर रहे हैं यह रावी साइफरन का बेसिकली में पॉइंट है जहां से दरिया रावी पाकिसान में इंडिया ने डैम्स नहीं बनाए थे उस वक्त तो उस रिवन सर्द्यों में पानी रिवर में अच्छे कॉंटम था तो अब उन्हें दूसरा जब डैम बनाया उससे तो बिलकुल ही वो जिरो फ्लो हो गया उसका ठीक हाँ जो हमारा उनके साथ महदा हुआ उसमें उनकर रा तो उसका इंपक्त तो है कि रिचार्जिंग अधर से नहीं हो रही बल्के कंटम जो हम उसमें डिस्पोज आफ कर रहे हैं उससे ग्राउंड वाटर भी पिलूट हो रहा है इसी वज़े से हम टीटमेंट प्लांट्स पे बड़े फास्ट आइक पे काम कर रहे हैं फंडिंग एक मिलाने वाली मिलाब करवाने वाली नदी दर्या वो बनाना चाहिए था और हमने उसी दर्या को गतल किया है और हम उसको जो जो समें कुछ सास बाकी है हम उसके दर पे भी हैं हमारे जो यहां पर सारा रियल स्टेट है, जो डिवल्मेंटल सेक्टर्स हैं, वो अब रावी को गिदों की तरह जो है वो देख रहे हैं, कि कब यह दर्या सुके, कब हम इसकी जमीन पर अपने डिवल्मेंटल प्रोजेक्ट्स बनाएं, अपनी सोसाइटी बनाएं, सो इस वक बस मर रही है हमारी रावी है, जो हमारा में मकसद है, वो रिवर कीरी जोविनेशन है, आप लोगों की जो थाट्स है, उसको आप कंट्रोल नहीं किसकते है, सीइंग इस बिलीवी, अच्छा जहां तक बात ही है, कि जी लैंड के शुरू हुए थे, जब यह शुरू में कोई हाउसिंग सुसाइटी नहीं है, इस अ सिटी कंप्रीट शहर जो अपने पूरे परेफरनीलिय के साथ, अपने पूरे अर्बन वेर विदाल के साथ जो है, वो अपियर होगा